जब जाच के आदेश हुए है तो यू टन लेते ही उस पॉलिसी को वापस ले लिया अगर इतनी अच्छी पॉलिसी थी तो वापस क्यो ली ब्रस्टा चार मिटाना हमारा संकल्फ है क्या देवली क्या खालप और कौन सी ऐसी जगह नहीं थी जिस कालोनी में सरापके नहीं कोल ने ओके जरीवाल ले यह सब जूटा है बकवास है आज दे दो इस्टीफा नहीं तो आपको कल देना पड़ेगा परसो देना पड़ेगा स्टीफा तो आपको देना ही पड़ेगा हमारी महला मोर्चा की अध्याच्चा बैन योगता सिंग जी पूर विधायक अनिल शर्मा जी हमारी उपाध्याच्चा बैन सुनिता कांगला जी विने रावत जी और हमारे पूर विधायक यहां उपस्तित कमांडो साब यहां विधायक भी उपस्तित हैं सभी कारिकरता साथ बाई और बहनों आपको पता है कि अगर कल के दिन परसो के दिन केजरिवाल जेल के अंदर गय है तो ये भारती जनता पार्टी के कारिकरताओं की तो बड़ी जीत है ही इसमें कोई सक नहीं इसका अगर सबसे बड़ा स्थ्रे किसी को जाता है तो आप सब भारती जनता साथियों बाईयों और बेहनों को जाता है दिल्ली की उन माताओं बेहनों को जाता है जिनोंने बारती जनता पार्टी के इस तीन साल के संगर्स में एक भी दिन पीठ नहीं दिखाई है मैं अपने ट्यूटर एकाउंट पर देख रहा था 30 मार्च 2021 को हमने पहली प्रेस कॉ कॉंफेंस हमारे लीडर आप अपोजीशन रामबीर विधूरी जी के साथ उसमें दिनेश जी भी थे उनके साथ पहली प्रेस कॉंफेंस तब की थी जब ये पॉलिसी ड्राप्ट भी हुई थी लाबू नहीं हुई थी एनि बारती जनता पार्टी ने उस विपच्च की काते हुए दिल्ली में तीन साल अर्विन केजरीवाल के ब्रस्टाचार के किलाब शंखनाद भूका था तब अर्विन केजरीवाल और उनकी पार्टी के लोग कहते थे कि अरे हम तो इमानदार हैं ये दूसरी पॉलिसी जो पहले थी या दूसरे राज्यों में है उसमें ब अनमाने ढंग से लागू की जब लागू की और उसके बाद आपको ध्यान होगा एक साल के बाद जब जाच के आदेर्स हुए तो यूटन लेते ही उस पॉलिसी को वापस ले लिया अगर इतनी अच्छी पॉलिसी थी तो वापस क्यों ली कर ये सारी बाते आप सबको पता ह लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ ब्रस्टा चार मिटाना हमारा संकल्प है सिर्फ नारा नहीं है ब्रस्टा चार मिटाना हमारा संकल्प है जो आमादी पायटी के नेता जो कहते थे हम तो इमानदारी के लिए आए हैं हम तो सुराज के लिए आए हैं हम तो गली मुहला के लोगों की बात करके उनकी अनुसार कारी करेंगे जो केजरीवाल अपनी सुराज में कुस्तक में कहते थे हम कोई सराप का ठेका इलीगल खोलेंगे नहीं वही मंदिरों के पास ठेके खोल रहे थे वही सराप माफिया को हजारो करोर का फायदा दिलवाने के लिए गली मौले के नुकर पर सराप के ठेके खोल लें क्या लक्ष्मी नगर क्या पतेल नगर क्या मोती नगर और क्या देवली क्या खान पूर कौन सी ऐसी जगए नहीं थी जिस कालोनी में सराव के नए ठेके नहीं कोले हों केजरिवाल ने अज तो तब हो गई जब उन ठेकों को बंद कराने के लिए जब मातः बेहने प्रदरसन करने के लिए आई तो उन पर भी केजरिवाल के गुंडों ने लाठी चार्स किया एक-एक जो लाठी चार्जे कुन्डो द्वारा केजरिवाल के मार्शल के द्वारा उन माताओं बेहनों पर किया गया जो सराप की दुकान खोलने के विरोध में था एक-एक लाठी की आज केजरिवाल के उपर बीत रही है आज उनके तीन तीन नेता जेल में है चौथे वो भी है तो आज बारती जंता पाइटी जो लोग ये कहते हैं कह रहा है सारे विधायक चमचागीरी में उनके साथ गए है उनके घर गए है बोले केजरिवाल जी आप जेल से ही सासन करोगे जेल से ही मुख्यमंत्री रहोगे अरे ये देश सम्विधान से चलता है कानून से चलता है और कानून से भी उपर राजनीत के अंदर एक मरियादा से चलता है भारत के 75 सालों के इतियास में सम्विधान में उठा कर देख लीजिए और सम्मिधान के बाहर भी नैतिक्ता के ऊपर राजनीती चलती है नैतिक्ता का तकाजा ये है जिस दिन केजरीवाल को वाहा से अपने घर से वो ग्रफतार करके ले गए केजरीवाल को वहीं इस्तिफा दे देना चाहिए लेकिन ये इनकी नेतिकता है ये इनकी बेहयाई है बेशर्मी है ये राजनीती सत्ता के लिए करने आये थे दिखावे के लिए कह रहे थे हम तो राजनीती इमानदारी त्याक के लिए कर रहे हैं देश के लिए कर रहे हैं ये सब जूटा है बकवास है सिर्फ एक दिखावा ह और केजरीवाल जो दिखावा कर रहे थे वो सारी की सारी देश की और दिली की जंता उसको पहचान लिया है इसरी केजरीवाल आज देदो विचाजी नहीं तो आपको कल देना पड़ेगा परसों देना पड़ेगा इस्तीफ़ा तो आपको देना ही पड़ेगा भारती जन्ता पार्टी के एक एक कारिकरता का संघर्ष जो रंग लाया है वो अन्तिम दहलीस तक जाएगा जब तक के केजरीवाल और उनकी सरकार का स्थीपा नहीं होता तब तक हमारा ये संघर्स कायम रहेगा बहुत बहुत धन्यवाद जैहन्द जैभारत भारत माता की भारती जनता पाटी केजरीवाल इस्तिफादो भस्ताचारी केजरीवाल आप देख रहे हैं सौगंद टीवी सौगंद वतन की